Hello students, welcome back. इस वीडियो में हम लोग Goc कवर कर रहे हैं 2023 january shift jee-mains का। तो लेट्स स्टार्ट। तो देखो जो फर्स्ट क्वेश्चन है, the increasing order of stability of resonance structure is. तो यहाँ पे रेजोनेंस स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखो ये क्वेश्चन तो ईजी है, लेकिन अब यहाँ पे कर रहे हैं तो स्टेबिलिटी की पूरी थ्योरी कवर करते हैं कि भाई एक ही कंपाउंड के जब बहुत सारे तीन चार रेजोनेंस स्ट्रक्चर दे दिए, क्योंकि एक कंपाउंड के बहुत सारे हो सकते हैं, तो तीन चार रेजोनेंस स्ट्रक्चर, अब उनमें पूछा जाए कि भाई ज़्यादा स्टेबल कौन, कम स्टेबल कौन। ठीक है, एक तो क्वेश्चन ये होता है कि एक कंपाउंड है और एक दूसरा कंपाउंड है, उन दोनों की स्टेबिलिटी, तो उसमें नंबर ऑफ रेजोनेंस स्ट्रक्चर और अदर कॉन्सेप्ट्स लगाते हैं। लेकिन अब एक ही कंपाउंड के जो चार रेजोनेंस स्ट्रक्चर बन रहे हैं उनमें से कौन ज़्यादा स्टेबल है ये पूछा जाए, जो कि यहाँ पे पूछा गया है, तो उसके लिए क्या अप्लाई करते हैं। तो वही है रूल, क्या है, सबसे पहला जिसमें ज़्यादा बॉन्ड है वो ज़्यादा स्टेबल होगा। सीधा सा एक कॉन्सेप्ट, पहले बॉन्ड काउंट करो। जैसे ये चार स्ट्रक्चर है तो इसमें बॉन्ड देखो, सिग्मा का तो काउंट करने का कोई फ़ायदा नहीं है आपको, सिग्मा तो ऑलवेज सेम रहता है, ठीक है, क्योंकि डीलोकलाइजेशन पाई क्लाउड का होता है रेजोनेंस में, तो पाई के ही नंबर बदलते हैं, डबल बॉन्ड या लोन पेयर ये सब। तो यहाँ पे मैं पहले बना बना देता हूँ, ये सी, ये एक्चुअल में C double bond O H है, इस ऑक्सीजन को हटा के ऐसे बना दिया, ये रहा C double bond aldehyde group पे बना दिया, बाकी सब जगह ओके, यहाँ पे भी बना दिया। अब मैं काउंट करता हूँ पाई बॉन्ड को, एक पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, यहाँ पे टू, दो पाई बॉन्ड है, सिग्मा फिक्स रहने हैं, उसको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे one pi bond, two pi bond, two pi bond, यहाँ पे one pi bond, two pi bond, two pi bond, यहाँ पे one pi bond, two pi bond, three pi bond, three pi bond. भाई ये सबसे ज़्यादा स्टेबल हो गया फर्स्ट पॉइंट के बेसिस पे, ठीक है। तो जिसमें ज़्यादा बॉन्ड उसकी ज़्यादा स्टेबिलिटी। अब बॉन्ड बनाने में भी कोई इम्प्रैक्टिकल सा स्ट्रक्चर नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब पता चला नाइट्रोजन तीन बॉन्ड बनाता है, न्यूट्रल होगा तो पॉजिटिव चार्ज के साथ चार बॉन्ड, जैसे अमोनियम वगैरह में होता है। और पता चला नाइट्रोजन के पांच बॉन्ड बना दिया है, तो सीधे उसको हटा दो, किसी काम का नहीं है। तो पहला तो ये इसके बेसिस पर D is at the top, D top पे चला गया, ये हमें पता चल गया। अब देखो इसमें एक भी ऑप्शन मैच नहीं करेगा क्योंकि कहीं पे भी डी टॉप में नहीं दिया हुआ है, इसलिए मैं पहले बताता हूँ अभी फ़िलहाल डी टॉप पे है। उसके बाद आपको देखना प्लेसमेंट ऑफ चार्ज। अब चार्ज की प्लेसमेंट चेक करो, क्या होना चाहिए, अगर दो नेगेटिव चार्ज है तो उनके बीच में या दो पॉजिटिव चार्ज के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि ये रिपेल करते हैं तो ज़्यादा दूर रहेंगे तो ठीक रहेगा। और अगर अपोजिट चार्ज है प्लस माइनस तो इनके बीच का डिस्टेंस लेस होना चाहिए, कम से कम डिस्टेंस हो, ठीक है। तो ये कंडीशन होनी चाहिए। इसके बाद जो नेगेटिव चार्ज होना चाहिए वो एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे होना चाहिए, और पॉजिटिव जो होना चाहिए वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे होना चाहिए। तो प्लेसमेंट ऑफ चार्ज में ये चीज़ है कि सेम चार्ज के बीच में ज़्यादा डिस्टेंस, अपोजिट के बीच में कम डिस्टेंस, नेगेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव पे रखना चाहिए, पॉजिटिव इलेक्ट्रो पॉजिटिव पे रखना चाहिए। अब यहाँ पे एक नज़र डालो इस पे, इसने पॉजिटिव ऑक्सीजन पे पुटअप कर दिया, और ये पॉजिटिव का मतलब ये पॉजिटिव नहीं है। यहाँ पे देखो नाइट्रोजन के चार बॉन्ड है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, ठीक है, क्योंकि एक इसने बैक बॉन्ड कोऑर्डिनेट बॉन्ड की तरह जो होता है बैक बॉन्ड बैक बॉन्ड बना रखा है। ओके, तो ये जो पॉजिटिव है ये एक्चुअल में फॉर्मल चार्ज है, it is not the actual charge. ये ये बता रहा है कि यहाँ पे नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट है और ये फॉर्मल चार्ज से इस बॉन्ड में दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन ने दे रखा है। लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ बड़ी प्रॉब्लम आ गई, इसका ऑक्टेट डिस्टर्ब, किसी ने इसका इलेक्ट्रॉन छीन के ही लेके भाग गया। इसीलिए ये जो स्ट्रक्चर है ये हाईली, इन दोनों में बहुत अंतर है। कोई आर्गू करे कि सर यहाँ पे भी तो पॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव, मैं कहूँगा नहीं भाई, इसको नहीं मानते हैं। पॉजिटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी। यहाँ पे ऑक्सीजन का ऑक्टेट डिस्टर्ब कर दिया, यानी यहाँ जो प्लस है आपने एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे दे दिया, जबकि रूल कहता है कि प्लस किस पे होना चाहिए, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे। ये रहा। तो इसीलिए लीस्ट स्टेबल सी होगा, सी इज लीस्ट स्टेबल, मामला ख़त्म हो गया, ठीक है ना। अब उसके बाद आते हैं इनमें। अब इनमें देखो क्या है, इसके लोन पेयर को क्लब करो तो यहाँ पे लोन पेयर ये दो इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है और नेगेटिव चार्ज भी दो इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आ गया ना इन दोनों के बीच में रिपल्शन। तो ये देखो कहाँ गया, हाँ ये, ये रहा, नेगेटिव नेगेटिव के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए, यहाँ पे इसने कम कर दिया और इस केस में उस चीज़ को टेक केयर कर लिया। इलेक्ट्रॉन है पॉजिटिव है, इसके बीच का डिस्टेंस कम है, यहाँ पे ये डिस्टेंस ज़्यादा रहना चाहिए था, यहाँ पे काफ़ी पास पास रख दिया, वाइल यहाँ पे नेगेटिव और लोन पेयर को काफ़ी दूर दूर रखा है। तो बस सारा रेंज हो गया, ये टॉप पे, ये लास्ट में, उसके बाद ये, ये आएगा बी, डी के बाद बी, बी के बाद ए और उसके बाद सी, ये होना चाहिए, यानी उल्टा ऑर्डर इंक्रीजिंग ऑर्डर में सी ए बी डी, कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, इसीलिए सिर्फ मैं इतना डिस्कस करके आगे बढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट आते हैं, दो स्टेटमेंट है, रीज़न और वही वाला क्वेश्चन है। तो आते हैं पहला, benzene is more stable than hypothetical cyclohexatriene. ये तो बिल्कुल सही है, तभी तो एरोमेटिसिटी का कॉन्सेप्ट आया है। अगर हमें एरोमेटिसिटी का कॉन्सेप्ट नहीं पता होता तो हम इसमें सिंपल रेजोनेंस का कॉन्सेप्ट लगा रहे होते हेक्साट्राइन में, pi sigma pi sigma pi sigma, ठीक है, कोई एरोमेटिसिटी का कॉन्सेप्ट नहीं पता होता तो। और नॉर्मल जो तीन पाई बॉन्ड होते हैं उनके कारण जो रेजोनेंस के कारण स्टेबिलिटी आती है वही स्टेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन ये इससे भी ज़्यादा स्टेबल हो जाता है क्योंकि इसका एरोमेटिसिटी कहता है कि जब ऐसा केस आ जाए और एरोमेटिसिटी की कंडीशन हो जाए तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं ये एक्चुअल में बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को ऑक्यूपाई करते हैं और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट। अब कह रहा है the delocalization of pi cloud, pi electron cloud is attached more strongly by nuclei of carbon atom. Benzene के बारे में ये वही जो कॉन्सेप्ट अभी मैंने बताया कि एक्चुअल में ये जो सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं they are in B M O, bonding molecular orbital में होते हैं, और जब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होते हैं तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वाले जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बॉन्डिंग को कंट्रीब्यूट करते हैं क्योंकि वो न्यूक्लियस के ज़्यादा पास होते हैं, न्यूक्लियस को अट्रैक्ट करके रखते हैं। तो बिल्कुल सही है, both the statement is correct और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। Now heading for the next, ये रहा थर्ड ऑप्शन हो जाना चाहिए।
नेक्स्ट आते हैं, ये स्टैगर्ड और इक्लिप्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। कह रहे हैं which of the following conformation will be most stable. भाई कौन ज़्यादा स्टेबल है कन्फर्मेशन इनमें से? तो सबसे पहले कन्फर्मेशन आइसोमर्स में ये चार स्ट्रक्चर है, मैं इनका नामकरण कर देता हूँ। जब बल्कि ग्रुप 180 पे होते हैं तो इसको कहते हैं स्टैगर्ड। एक ही कंपाउंड है, ठीक है, उसी के ये सारे हैं, और इस कंपाउंड का नाम होगा ब्यूटेन, ठीक है, सेकेंड और थर्ड कार्बन के बीच में बनाया गया है। यहाँ पे जब सेम ग्रुप आमने सामने हो, ये कार्बन वन है, ये कार्बन टू है, ऐसा समझो कार्बन वन कार्बन टू, इस पे मिथाइल और इस पे मिथाइल ऐसा है, ये आमने सामने होगा, ये एच है, ये एच है, इधर भी एच है, इधर एच है, इसी को यहाँ से इमेज डालोगे तो ये स्ट्रक्चर आएगा। तो ये अगल बगल एकदम आमने सामने है तो इसको कहते हैं इक्लिप्स्ड, दिस इज इक्लिप्स्ड। इतने से सारी कहानी ही क्लियर हो जाएगी आपकी। फिर ये आते हैं, जब ये सिक्सटी के एंगल पे हों, ठीक है ना, अगल बगल में हो, एग्जैक्ट एक दूसरे के पास नहीं, अगल बगल में हो, ठीक है ना, तो ये सिक्सटी का एंगल है इनके बीच में, यहाँ पे वन एटी का एंगल हो गया था, ये सिक्सटी का एंगल, ठीक है। तो जब ये केस हो तो इसको कहते हैं गाउच। और ये जो केस है, जब मिथाइल के सामने मिथाइल ना हो कि मिथाइल के सामने हाइड्रोजन है, मिथाइल के सामने हाइड्रोजन है, तो इसको कहते हैं पार्शियली, पार्शियली इक्लिप्स्ड। तो ये चार स्ट्रक्चर्स हो गए हमारे पास, staggered, eclipsed, gauche and partially eclipsed, ठीक है। अब स्टेबिलिटी की बात है कि भाई स्टेबिलिटी कैसे होगी, तो देखो यहाँ पे क्या होता है, स्टेरिक रिपल्शन है, तो जहाँ जहाँ स्टेरिक रिपल्शन होगा वो लेस स्टेबल, जहाँ नहीं होगा वो मोर स्टेबल। तो सबसे कम यहाँ पे होगा क्योंकि बल्कि ग्रुप बहुत दूर है एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, इसलिए स्टेबिलिटी में टॉप पे आएगा स्टैगर्ड। उसके बाद कौन आएगा, गाउच। इसमें भी देखो, ठीक है, बहुत ज़्यादा दूर तो नहीं है लेकिन फिर भी दूर है, ठीक है, तो स्टेरिक हिंड्रेंस टेक केयर है, इसके कंपेयर में ज़्यादा है बट इन दोनों के कंपेयर में कम है, तो इसीलिए गाउच आएगा। अब उसके बाद यहाँ पे मिथाइल मिथाइल यही आमने सामने हो गए, बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेरिक हिंड्रेंस। यहाँ पे मिथाइल और एच है, एच थोड़ा सा छोटा है तो रिलेटिवली कम, तो इसीलिए अब आएगा पार्शियली इक्लिप्स्ड ये वाला, और सबसे लास्ट में आएगा इक्लिप्स्ड। ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन को करने के लिए तो हमारा इसी से काम हो जाएगा, ठीक है ना। First option correct, most stable पूछा है। लेकिन what if, क्या ये रूल हर जगह लगता है? तो मैंने कहा नहीं, ये तब लगता है जब कोई एच बॉन्ड ना हो। अगर कोई एच बॉन्ड का कॉन्सेप्ट आ जाए, कहीं पे एच बॉन्ड बनता है, जैसे मैं इसी को मॉडिफाई करके समझाता हूँ एच बॉन्ड होने के लिए कैसे करेंगे। मान लो ये ओ एच होता, ये ओ एच होता तब भी सेम नाम रहता, ये ओ एच, ये ओ एच, ये ओ एच और ये ओ एच कर दो, ये ओ एच कर दो, ये ओ एच, नामकरण सेम है, यही गॉच है सिक्सटी के एंगल पे, ठीक है ना, ये स्टैगर्ड, ये इक्लिप्स्ड, ये पार्शियल इक्लिप्स्ड। अब इसमें क्या होता है, ध्यान से देखना, जो इक्लिप्स दिख रहा है इक्लिप्स्ड, यहाँ पे एच बॉन्ड आ जाएगा। ये देखो इस ऑक्सीजन में और इस हाइड्रोजन के बीच में एच बॉन्ड आ गया। सिमिलरली यहाँ पे भी एच बॉन्ड आएगा, ये एच बॉन्ड आ गया, लेकिन यहाँ पे एच बॉन्ड नहीं आ पाएगा क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो गया, और यहाँ पे भी नहीं आ पाएगा क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो गया। तो इसलिए इन दोनों में इसमें एच बॉन्ड आ गया। अब इसमें कोई स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है और एच बॉन्ड है, इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस है और एच बॉन्ड है। तो भाई अब इन दोनों में ज़्यादा स्टेबल कौन होगा? यही, क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है और एच बॉन्ड के कारण स्टेबिलिटी बढ़ रही है। यहाँ पे एच बॉन्ड है, स्टेबिलिटी हाई है, लेकिन स्टेरिक हिंड्रेंस ने आके उस स्टेबिलिटी को थोड़ा सा कम कर दिया। इसीलिए जब एच बॉन्ड आ जाए तो गाउच जो होगा वो टॉप पे आएगा। अरे ये मैंने ओहो गड़बड़ कर दिया मैंने, सॉरी। यहाँ पे गाउच और ये इक्लिप्स्ड, इक्लिप्स्ड, अब ठीक है, गाउच इक्लिप्स्ड, और उसके बाद तो फिर बाकी जो स्टेरिक हिंड्रेंस के अकॉर्डिंग है, ठीक है, वही आ जाएगा। स्टैगर्ड स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, उसके बाद पार्शियल इक्लिप्स्ड। तो अगर एच बॉन्ड होगा तो ये रूल होगा। अब आप कहोगे कि सर एच बॉन्ड और क्या सिर्फ ओ दो ओ एच ओ एच में ही होते हैं या और कोई भी केस है? तो वही मैंने बताया कि नहीं, और भी केसेस हैं। ये देखो, ऐसा हो सकता है कि एक कार्बन पे ओ एच हो दूसरे पे एफ हो, इसमें भी एच बॉन्ड बन सकता है। ऐसा हो सकता है कि एक पे ओ एच हो एक पे एन एच टू हो, इसमें भी एच बॉन्ड बन सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि एच और सी एल हो। देखो C L generally H bond का पार्ट नहीं है, लेकिन बहुत जगह पे इसका इफेक्ट एच बॉन्ड के सिमिलर हो जाता है, तो इसीलिए अगर ओ एच है तो यहाँ पे भी एच बॉन्ड हो जाएगा। तो सी एल वाला और ओ एच वाला भी केस एच बॉन्ड की कैटेगरी में आता है। तो जहाँ भी ऐसा ग्रुप दिख गया जो एच बॉन्ड बना सकते हैं, तो भाई उसमें स्टेबिलिटी का ये ऑर्डर होगा। बस इतना याद रखो, कभी कोई क्वेश्चन आपसे मिस नहीं होगा, एटलीस्ट स्टेबिलिटी रिलेटेड। बहुत बार नेमिंग रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं कि भाई इसका क्या नाम है, तो वो तो स्टेबिलिटी रिलेटेड नहीं है, उसके लिए फिर एडिशनल कॉन्सेप्ट की ज़रूरत हो सकती है। जैसे इस केस में नेमिंग कैसे होगा, ये कार्बन नंबर वन, ये कार्बन नंबर टू, तो ऐसे करेंगे कि भाई दो कार्बन है और इधर मिथाइल था, इधर मिथाइल था, तो वन टू थ्री फोर, चार कार्बन की चेन बन गई, तो ब्यूटेन हो गया। तो इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। Now heading for the next. अब कह रहा है कि इन सल्फर एस्टिमेशन इतना gram organic compound gives 1.4439 gram barium sulphate. तो percentage of sulphur in the compound is, कितना परसेंट सल्फर है इस कंपाउंड में? तो देखो भाई सीधी सी बात है, पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। इस ऑर्गेनिक कंपाउंड के सारे सल्फर को हमने बेरियम सल्फेट में कन्वर्ट किया है। तो स्टोरी ये है कि बेरियम सल्फेट, सल्फेट में इतने ग्राम बेरियम सल्फेट में हम सल्फर निकालेंगे और जो भी सल्फर आएगा उसको इससे डिवाइड करके इंटू हंड्रेड करेंगे। बस यही प्लानिंग है। तो मैंने सब यहाँ लिख दिया है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड इट सारा सल्फर जो है वो converted to B S O four. ठीक है, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया स्पेलिंग में, कुछ गड़बड़ हो गया, कन्वर्टेड टू है, हाँ converted to B S O four. अब mass of sulphur in B S O four is mass of sulphur Mass of sulphur in B S O four is mass of sulphur in organic compound, ये कॉन्सेप्ट है। अब निकालने की क्वेस्ट करते हैं। क्या करो, बी एस ओ फोर का मोलर मास निकालो, ये ऐड करके टू थर्टी थ्री मैंने निकाल दिया। अब देखो जब B S O four total molar mass two thirty three है तो उसमें सल्फर कितना है, थर्टी टू, एक ही सल्फर का एटम है थर्टी टू, तो ये मैंने लिख दिया two thirty three gram B S O four में थर्टी टू ग्राम सल्फर है, इसलिए इतना ग्राम बी एस ओ फोर में कितना होगा, यूनिटरी मेथड से मैंने निकाल दिया, ये इतना ग्राम आ गया। बस इतना gram divided by total organic compound का जो मास दिया हुआ है उससे इंटू हंड्रेड किया, forty two percent is the answer, तो इसलिए answer forty two percent. Now heading for the next. अब कह रहा है the isomeric deuterated bromide with molecular formula this having two chiral atoms is, बोल रहा है कि भाई इसका क्या नामकरण होगा जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, दो कायरल कार्बन एटम्स होने चाहिए। तो देखो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए, the first thing what we have to do, we have to find the D B, double bond equivalent हमें निकालना है किसी भी हालत में। तो आपको सबसे पहले इसका डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालना होगा। अब डी बी इसके पहले वीडियोस भी आपने देखे होंगे तो बहुत बार मैंने बताया है डी बी। तो यहाँ पे देखो डी बी का फॉर्मूला लिख दिया, C plus one minus half number of hydrogen plus halogen minus nitrogen, यही डी बी का फॉर्मूला है। इस कंपाउंड में देखो पाँच कार्बन सॉरी चार कार्बन है तो four plus one five minus half number of hydrogen, hydrogen deuterium is also the brother of hydrogen, तो ये दोनों भाई हैं तो आठ एक नौ, नौ लिख दिया, और हेलोजन कितना है one, halogen B R is halogen, तो करके जीरो, यानी कोई डबल बॉन्ड नहीं हो सकता। अगर डी बी वन आता तो इसका मतलब इसमें चाहे तो एक डबल बॉन्ड होगा या एक रिंग होगा। डी बी टू आएगा तो इसका मतलब चाहे तो इसमें दो डबल बॉन्ड या एक ट्रिपल बॉन्ड, क्योंकि एक ट्रिपल बॉन्ड दो डबल बॉन्ड के बराबर है, या एक डबल बॉन्ड एक रिंग या दो रिंग, क्योंकि एक डी बी एक रिंग हो सकता है या एक डबल बॉन्ड हो सकता है। तो यहाँ तो कुछ भी है ही नहीं, तो इसका मतलब पहले हम क्या करेंगे, इसके चार कार्बन की स्केलेटन बनाएंगे, तो दो स्केलेटन पॉसिबल है। ये देखो लाइन से चारों लगा दिया या ब्रांच कर दिया, ठीक है। इस स्केलेटन में आप बाकी ग्रुप को प्लेस करोगे तो कोई कायरल बनेगा ही नहीं, कम से कम एक ही कायरल बन सकता है, एक से ज़्यादा नहीं बनेंगे। जैसे कि मान लो मैं इसको कायरल बना रहा हूँ तो इस पर डी दूंगा, इस पर बी आर दूंगा, इस पर एच दूंगा, ये हो गया कायरल। तो बाकी अभी सब पे मेरे को हाइड्रोजन देना होगा तो ये C S three C S three हो जाएगा, कुछ भी कर लो नहीं बनेगा, एक से ज़्यादा बना ही नहीं पाओगे, ठीक है, ओनली वन इज़ पॉसिबल. तो इसीलिए ये स्केलेटन मैंने लिख दिया कि स्केलेटन में पॉसिबल नहीं। यस, अब दूसरा ये जो स्केलेटन है इसमें पॉसिबल है, लिख दिया मैंने, एक पर डी ऐसे दे दो, एक दो तीन चार, इस पर ड्यूटेरियम बिठा दो, इस पर बी आर बिठा दो, बाकी अब देखो ये बन गया दोनों कायरल हो गया, ये कायरल ये कायरल, ये मैंने यहाँ बना दिया। नामकरण कर दो वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो ब्यूट वन पे ब्रोमो लगा हुआ है, थ्री पे ड्यू ड्यूटेरियम लगा हुआ है, तो टू सॉरी टू पे ब्रोमो लगा हुआ है, थ्री पे ड्यूटेरियम लगा हुआ है, तो कौन सा हो जाएगा भाई इसमें, एक मिनट, टू ब्रोमो थ्री ड्यूट्रियो ब्यूटेन, ये आ गया, ठीक है। तो स्टोरी ओवर। नाउ नेक्स्ट, ये आइसोमर का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले तो आइसोमर को जान लेते हैं। ये सारे यूज़ किए हुए हैं, इसी को मैच कराना है वन बाई वन। तो मेटामर किसे कहते हैं? तो मेटामर के लिए डाइवेलेंट फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, जैसे कि ईथर, इसके दोनों साइड आप कुछ भी लगा सकते हो, कीटो दोनों साइड कुछ भी लगा सकते हो, इधर एक कार्बन इधर दो कार्बन कुछ भी लगा सकते हो। टू डिग्री अमीन, ये एन एच लिखा हुआ है, दोनों साइड खाली है। एस्टर हो गया, C double bond O O, इसके इधर भी इधर भी कुछ भी लगा सकते हो आप, ठीक है। और इसमें होता क्या है कि नंबर ऑफ़ कार्बन, इन दोनों साइड नंबर ऑफ़ कार्बन अलग अलग हो जाएं तो उसी को हम कहते हैं metamer. Number of carbon is different on both the side. जैसे कि एक एग्जांपल दिया है, ये देखो, ये एक ईथर है, इसका ये एक आइसोमर मैंने बनाया, जैसे इसमें भी चार कार्बन है, एक ऑक्सीजन, चार कार्बन, एक ऑक्सीजन, लेकिन इसमें इस ऑक्सीजन के इस साइड दो कार्बन और इधर भी दो कार्बन है, यानी टू टू का डिस्ट्रीब्यूशन है, वाइल इस केस में थ्री और वन का डिस्ट्रीब्यूशन है। तो ये हो गया मेटामर, तो इसी को हम कहते हैं मेटामर, ठीक है। तो इसमें से ढूंढते हैं मेटामर कौन है, तो hex two one hex three one, यही पता चल गया, यही होने जा रहा है। कैसे भाई? हेक्स टू वन बनाओ। हेक्स टू वन के लिए आपको क्या लेना होगा, सिक्स कार्बन। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एक दो तीन चार पाँच छः, और इसने कहा है टू पे ओन, ये टू पे ओन लगा दिया मैंने। और दूसरा हेक्स थ्री ओन, एक दो तीन चार पाँच छः, और थ्री पे लगा दो ओन। चेक कर लो, कीटो को मैं सर्किल कर रहा हूँ, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन फोर का और वन का है, वाइल जब मैं इसमें डिस्ट्रीब्यूशन चेक कर रहा हूँ तो थ्री एंड टू का है। यहाँ फोर वन, यहाँ पे थ्री और टू का डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी मेटामर इसके साथ मैच कर जाएगा। अब आ जाओ पोजीशन आइसोमर। पोजीशन आइसोमर में क्या होगा, फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन अलग होगी। ध्यान रखना फंक्शनल ग्रुप नहीं बदलना चाहिए। पहले में अगर OH है तो दूसरे में भी OH, पहले में एन एच टू तो दूसरे में भी एन एच टू, पहले में Carboxylic acid नहीं, Carboxylic acid में नहीं होगा, आ, कोई और सी एल, पहले में सी एल है तो दूसरे में भी सी एल होगा। अब जैसे मैंने कहा कि Carboxylic acid में नहीं होगा, क्यों? क्योंकि अगर Carboxylic acid होगा तो भाई बाई डिफॉल्ट तुम्हें काउंटिंग वहीं से शुरू करनी होगी, क्योंकि हाई प्रायोरिटी फंक्शनल ग्रुप है, उसी को तुम्हें वन देना होगा, फिर टू थ्री फोर, तो जब भी वो रहेगा वन पे तो उसकी पोजीशन तो बदल ही नहीं सकते हो, क्योंकि उसकी पोजीशन बदलने का मतलब है कि आप ब्रांच को चेंज कर रहे हो, उसका एक्चुअल पोजीशन नहीं बदलेगा, क्योंकि काउंटिंग हमेशा वहीं से शुरू करनी होती है। जैसे लिए सी एल हो गया है, ओ एच हो गया, एन एच टू हो गया, ये सारे हो गए। तो इसमें position of functional group is different, जैसे एग्जांपल दिया, ये चार कार्बन की चेन है, इसमें कार्बन नंबर वन पे ओ एच है, इसमें कार्बन नंबर टू पे ओ एच आ गया। अब ढूंढते हैं इसमें कौन है, तो प्रोपेन एमीन और एन मिथाइल इथेनामीन, एक मिनट एक मिनट, ये इसका स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। एन मिथाइल इथेन एमीन यहाँ पे मैं बना रहा हूँ, एन दो, एक पे इस पे मिथाइल लगाओ, एन मिथाइल का मतलब नाइट्रोजन से एक मिथाइल लगा हुआ है, और इथेन एमीन, इथेन का मतलब दो कार्बन वाला एमीन, ये लो भाई मैंने बना दिया। एक तो ये है और दूसरा है प्रोपेन एमीन, अरे ये भी इसने मेटामर ही दे दिया, Propanamine C H three C H two C H two N H two, ये रहा प्रोपेन एमीन। नहीं नहीं, इसने फंक्शनल आइसोमर दे दिया क्योंकि ये टू डिग्री अमीन है और ये वन डिग्री अमीन है। मैंने वो काउंटिंग के बेसिस पे सोचा, लेकिन ये फंक्शनल ग्रुप ही बदल गया। ये अगला केस है, ये नहीं है। यहाँ पे आ जाओ ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल एंड पैरा, यस ये मैच कर रहा है, ये तो अभी बताऊंगा मैं। ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल उठा लो भाई, ऑर्थो नाइट्रो, ऑर्थो पे नाइट्रो लगा दो फिनॉल के, पैरा नाइट्रोफिनॉल इसमें पैरा पे लगा दो एनओ टू। देखो भाई इसमें पोजीशन ही बदल गई, एन ओ टू की पोजीशन चेक कर लो वो अलग है, इसमें कार्बन नंबर टू पे वन टू, इसमें कार्बन नंबर वन टू थ्री फोर पे है। तो ये हो गया पोजीशन आइसोमर का example. Functional group same N O two है लेकिन पोजीशन अलग है, ठीक है। अगला है फंक्शनल आइसोमर। देखो फंक्शनल आइसोमर क्या है, इसमें functional group get change, functional group को ही बदल दो भाई, फंक्शनल ग्रुप अलग होना चाहिए। जैसे ये ये देखो, ये मैंने एक एग्जांपल लिया है, ये अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल। अब इस ऑक्सीजन को मैंने बीच में एडजस्ट किया तो अब ये ईथर बन गया, ठीक है। तो ये जो दोनों एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, ये दोनों किस कैटेगरी के एग्जाम्पल होंगे, जैसे फंक्शनल ग्रुप बदल गया, फंक्शनल आइसोमर के एग्जाम्पल होंगे। इसीलिए अभी जो मैंने बताया ना, ये देखो ये टू डिग्री अमीन है, ये वन डिग्री अमीन है, यानी फंक्शनल ग्रुप बदल गया, तो इसलिए फंक्शनल आइसोमर्स होंगे। ये रहा, ये मैच कर गया इससे। दूसरा टाउटोमर्स, देखो ये जो एग्जांपल दिया है ना, ये आइसोमर्स ही नहीं है। देखो इसमें हाइड्रोक्सी लगा दिया, इसमें कोई ऑक्सीजन ही नहीं है, तो ये आइसोमर्स ही नहीं है, पता नहीं ये कैसे ये ऑप्शन दे दिया है। तो इसका टाउटोमर से तो मैच नहीं होगा क्योंकि अभी वही एक इकलौता बच रहा है, तो इसलिए आप इन तीन के बेसिस पर मार्क कर देना। वैसे टाउटोमर क्या होता है मैंने बता दिया, कीटो इनॉल ISOMERISM होता है। एक कीटो ग्रुप होता है, कीटो ग्रुप का मतलब होता है एक कार्बन और एक इलेक्ट्रोनेगेटिव के बीच में पाई बॉन्ड। जैसे ये भी देखो, कार्बन और एक इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन है, उसके बीच में पाई बॉन्ड, तो ये कीटो हो गया। अब इसमें क्या होता है, जो ये ग्रुप है कार्बन और इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला को कंबाइन करो, कीटो टाइप के ग्रुप को, इसके रिस्पेक्ट में फर्स्ट कार्बन अल्फा पे जाओ, इसके हाइड्रोजन को अलग करो, ये अलग किया, बस भाई ये हाइड्रोजन क्या करेगा, यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा और ये टूटेगा और ये हाइड्रोजन इससे अटैच कर दो, तो ये बन गया, इसको कहते हैं ईनॉल। इन इन मतलब डबल बॉन्ड, ऑल मतलब डबल बॉन्ड के ऊपर ओ एच है, और ये हुआ कीटो, तो इसको कीटो फॉर्म कहते हैं हम, ठीक है। जैसे ये भी है कीटो फॉर्म, कीटो के जैसा दिखने वाला, इसमें भी यही काम किया मैंने, सी एच टू एच है, ये फॉर्म हो गया, ये इनॉल फॉर्म हुआ, ये कीटो फॉर्म हुआ। तो इसीलिए कभी भी टाउटोमेरिज्म अगर होना है तो टाउटोमेरिज्म के लिए कीटो फॉर्म या इनॉल फॉर्म कोई एक होना चाहिए। और कीटो फॉर्म कैसा होना चाहिए, कीटो ग्रुप हो और उसके बगल के अल्फ़ा कार्बन पे एटलीस्ट एक हाइड्रोजन होना चाहिए ताकि ये काम हो सके। मान लो यहाँ पे तीनों मिथाइल कर देते और इधर भी तीनों मिथाइल कर देते, तब तो पॉसिबल ही नहीं होता। तो इसीलिए ऐसा कीटो टाइप का ग्रुप जिसके अल्फ़ा पोजीशन पर हाइड्रोजन है वही शो करता है। तो यहाँ पे अभी इसका कोई मैच नहीं है, तो सारे ग्रुप को मैंने समझा दिया आपको और मैच करके बता दिया जितने की पॉसिबिलिटी थी। नेक्स्ट आते हैं, कह रहा है identify the, uh, identi-, uh, uh, identify the correct order of the given property of the following compounds. भाई वेरीफाई करते हैं कौन कौन करेक्ट है। बॉइलिंग पॉइंट, यस, कार्बन का नंबर बढ़ता जा रहा है यानी मॉलिक्यूलर मास बढ़ता जा रहा है, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगी। देखो बॉइलिंग पॉइंट दो ही चीज़ के प्रोपोर्शनल होती है। बॉइलिंग पॉइंट अगर आ जाए तो सबसे पहला चीज़ बॉइलिंग पॉइंट में जो आपको चेक करना है हाई मोलर मास, तो हाई वैन डर वाल फोर्स होता है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगी। दूसरा, अगर हाई पोलैरिटी है यानी पोलैरिटी इज एक्चुअली म्यू, जिसका डायपोल मोमेंट ज़्यादा है उसकी हाई बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। तो ये दो चीज़ आपको चेक करना है। तो यहाँ पे तो नंबर ऑफ़ कार्बन बढ़ के इसका मोलर मास ही बढ़ता जा रहा है। फिर density B R C L I S, इसका भी मास बढ़ता चला जा रहा है, बी आर से सी एल फिर सी एल से आई, मोलर मास बढ़ता जा रहा है तो डेंसिटी बढ़ती जाएगी। This is also correct. Boiling point, yes, number of, फिर से वही मास बढ़ता जा रहा है, एक बी आर है, दो बी आर हो गए, तीन बी आर हो गए, इसका मोलर मास बढ़ता जा रहा है तो मोलर मास बढ़ेगा तो वैन डर वाल फोर्स बढ़ेगा, इसीलिए बॉइलिंग पॉइंट हाई हो जाएगी। यहाँ पे भी लिख दो आप हाई बी पी, ठीक है, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। अब यहाँ पे डेंसिटी आई सिर्फ, अरे ये गड़बड़ कर दिया, दो आई से एक बी आर कर दिया, कहाँ से हो सकता है भाई, ज़्यादा हो ही नहीं सकता। फिर बॉइलिंग पॉइंट, यस ये एकदम सही है। देखो यहाँ पे ये एरो उल्टा कर दिया है, यहाँ पे जैसे जैसे ब्रांचिंग होती है ना तो ये स्फेरिकल होता जाता है, स्फेरिकल होने से इसका सरफेस एरिया कम होता चला जाता है। यही रूल है, ये एल्केन में भी काम करता है। जो लीनियर चेन है, जैसे मान लो ब्यूटेन ले लो, ये रहा तीन चार पाँच छः हेक्सेन है। अब इसमें एक ब्रांचिंग करो, पहली ब्रांचिंग, ठीक है, फिर दो ब्रांचिंग करो, एक दो तीन चार हो गए, और दो और ब्रांचिंग कर दो, ये कर दिया मैंने। तो जितनी ब्रांचिंग करते जाओगे उतनी ही इसकी बॉइलिंग पॉइंट कम होती जाएगी, यानी इसकी बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा, इसकी बॉइलिंग पॉइंट कम, क्योंकि इसमें क्या है सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, ये रहा, इसमें सरफेस एरिया थोड़ा सा कम हो गया, ये स्फेरिकल टाइप का हो गया, ये और कम हो गया। तो जितना कम सरफेस एरिया, क्योंकि मास तो चेंज हो नहीं रहा है, ब्रांचिंग करके आइसोमर्स ही बना रहे हैं, मास चेंज हो नहीं रहा है, तो सरफेस एरिया जितना ज़्यादा उतना ज़्यादा वैन डर वाल फोर्स, उतनी ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट, इसीलिए दिस इज ऑल्सो करेक्ट, ये गलत है। अब इसमें एक प्रॉब्लम आया, इस क्वेश्चन को मैं देख रहा था तो इसमें दो दो ऑप्शन मैच कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने बता दिया भाई ये सारे करेक्ट हैं, आप देख लेना। वैसे इसमें दो मैच कर रहे थे, हम्म, ये नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता क्योंकि दोनों में डी है, डी गलत है, तो ये दोनों ही करेक्ट है और दोनों ही ऑप्शंस दे रखे हैं, इसलिए कांट हेल्प यू, बस इतना बता दिया कौन सा करेक्ट है। अब आ जाओ, compound that will give positive Lassaigne's test for both nitrogen and halogen. देखो भाई अभी मैं लेसेग्नी टेस्ट पूरा डिटेल, पहले मैंने सोचा कि यहीं पे लिख दूँ, ठीक है, तो इतना ही लिख पाया। लेसेग्नी टेस्ट, सबसे पहला चीज़ ये होता है practical organic chemistry, practical organic chemistry का ये पार्ट है। तो अगर ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो कार्बन होना चाहिए। इसी के बेसिस पे आप कह दोगे कि सेकंड होगा, क्योंकि यही इकलौता ऐसा है जिसमें कार्बन है, ना यहाँ पे कार्बन है, ना यहाँ पे कार्बन है, ना यहाँ पे कार्बन है।
अब कहानी है, आप पूछोगे कि सर क्या इस क्वेश्चन को हमने कर लिया तो लेसेगनी हमें पता चल गया? मैं कहूँगा नहीं, लेसेगनी का पूरा डिटेल अब हमें जानना है। तो let's move to the Lassagne. देखो मैंने Practical organic chemistry का एक वीडियो बना रखा है जो आपको मेरे थ्योरी लिस्ट में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उसको रेफ़र कर सकते हो। वैसे अभी लेसेगनी आया तो सिर्फ लेसेगनी वाले पार्ट को मैं लेके आ रहा हूँ। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि लेसेगनी एप्लीकेबल किसके लिए है। कोई भी स्टूडेंट पूछता है सर कैसे पता करेंगे लेसेगनी किसके लिए एप्लीकेबल, तो मैं कहता हूँ देखो इसको याद रखने का तरीका है Netaji Subhash place extension, N S P X, nitrogen sulphur phosphorus और हेलोजन्स के लिए एप्लीकेबल है। ठीक है, ये रहे। क्या होता है भाई, नाइट्रोजन होगा तो उसको सोडियम से ट्रीट करेंगे। कार्बन बाई डिफ़ॉल्ट है क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो कार्बन लिखने की ज़रूरत नहीं है, बाई डिफ़ॉल्ट वो तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, तो वो जो नाइट्रोजन है और जो ऑर्गेनिक कंपाउंड का कार्बन है वो मिलके एन ए सी एन बना देगा। इस एन ए सी एन को एफ ई टू प्लस से ट्रीट करेंगे तो F E C N whole six four negative form कर देगा। और जब इसमें F E three plus add करोगे तो F E four F E C N whole six three, ये ऐसे अगर नहीं दिख रहा हो आपको, F E four F E C N whole six, ये कॉम्प्लेक्स पर्शियन ब्लू या पीकॉक ब्लू कलर होता है इसका, ये क्वालिटेटिव में भी आता है। तो ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो गया और इस तरह से हमारा टेस्ट परफॉर्म हो गया। फिर अगर सल्फ़र है तो क्या करेंगे, तो सल्फ़र के लिए आप इसको सोडियम से ट्रीट करोगे तो ये एन ए टू एस बना देगा। और जैसे ये सल्फाइड है तो सल्फाइड का कोई भी टेस्ट परफॉर्म करा दो। सल्फाइड का फेमस टेस्ट है, बहुत सारे हैं, इसमें से एक मैंने उठा लिया, पी बी टू प्लस के साथ पी बी एस का ब्लैक कलर देगा। आप सी डी टू प्लस ले सकते हो, सी डी एस का येलो कलर देगा। ऐसे बहुत से टेस्ट हैं, उसमें से एक फेमस टेस्ट है सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड का, F E C N five N O, ये देखो दिख रहा होगा, F E C N whole five N O two negative. इसमें क्या होगा, इसके साथ सल्फर को ट्रीट करोगे तो सल्फर इसमें जाके एडजस्ट हो जाएगा, एन ओ एस बना देगा। तो F E C N five N O S, दो नेगेटिव इसका था और सल्फाइड का दो नेगेटिव मिलकर फोर नेगेटिव आ जाएगा। ये वॉयलेट कलर का होता है, ये भी क्वालिटेटिव एनालिसिस में सल्फाइड के टेस्ट में आता है, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड के साथ वॉयलेट कलर देना। फिर अगर सोडियम हेलोजन होगा तो सोडियम के साथ एन ए एक्स देगा, जो कि ए जी प्लस के साथ ट्रीट करते ही ए जी एक्स का पी पी टी दे देगा। ए जी एक्स में अगर ए जी सी एल होगा तो वाइट पी पी टी आएगा, ए जी बी आर होगा तो माइल्ड लाइट येलो, और ए जी आई होगा तो डीप येलो आएगा। फिर आते हैं फॉस्फोरस का टेस्ट। देखो फॉस्फोरस का टेस्ट बिल्कुल सिंपल, सबसे पहले तो फॉस्फोरस को ऑक्सीडाइज करके फॉस्फेट बनाना होता है, इसीलिए इसमें हमें एन ए टू ओ टू लेना होता है। एन ए टू ओ टू ये बन गया phosphate, P O four three negative, पता नहीं ये थ्री क्यों लिखा है मैंने, हो सकता है इधर उधर हो गया होगा। तो ये फॉस्फेट बन गया। अब फॉस्फेट का फेमस टेस्ट है, ध्यान रखना दो ही का टेस्ट होता है। ग्रुप फिफ्टीन में N P A S S B bismuth होते हैं, इन्हीं दोनों का जो टेस्ट बता रहे हैं ये होता है। सो ये अमोनियम मॉलिबडेट है, N H four whole two M O O four, ammonium molybdate. इसके साथ जब ट्रीट करोगे तो N H four whole three P O four dot twelve M O O three ammonium molybdite. Sorry ये कॉल आ गई थी।
हाँ तो मैं ये कह रहा था फॉस्फेट है, हाँ अमोनियम मॉलिबडेट से आप ट्रीट कर दोगे, N H four whole three P O four dot twelve M O three, ammonium molybdate इसका नाम है, याद रखना, ये येलो कलर का है। तो यही लेसेगनी ने बताया था कि भाई अगर ये सारे एलिमेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड में हुए तो इसकी हम कैसे एस्टिमेशन करेंगे। इसको कहते हैं सोडियम एक्सट्रैक्ट बनाना, ये जो प्रोसेस है सोडियम से ट्रीट करने का। अब कहानी है कि अगर एक साथ नाइट्रोजन और सल्फर दोनों हो तो, तो देखो अगर नाइट्रोजन सल्फर दोनों हो अलॉन्ग विद द कार्बन, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड है, तो ये इन्हें एस सी एन बनाएगा, थायोसाइनेट। सोडियम थायोसाइनेट को अगर एफ ई थ्री प्लस से ट्रीट करोगे तो ब्लड रेड कलर देता है। तो ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, क्वालिटेटिव में भी आता है, ठीक है। और अगर इसको एक्सेस ऑफ सोडियम से ट्रीट कर दोगे तो एन ए सी एन और एन ए टू एस में ये टूट जाता है। तो ये याद रखना है, अगर नाइट्रोजन और सल्फर दोनों हुए अलॉन्ग विद द कार्बन तो N A S C N form कर देगा, N A C N S कह दो, सब एक ही चीज़ है, सी एन एस भी बहुत जगह लिखा रहता है, सब एक ही चीज़ है। तो sodium thiocyanate F E three plus के साथ ब्लड रेड कलर, इतना ही है लेसेगनी टेस्ट। अब आते हैं वापस बैक, तो ये तो मैंने बता दिया और लेसेगनी भी बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं next. The following chromatogram was developed by adsorption of compound A on six centimetre T L C, यानी ये पूरा six centimetre T L C glass है, थिन लेयर क्रोमेटोग्राफिक ग्लास छः सेंटीमीटर का है। अब रिटार्डेशन आर एच फैक्टर पूछा है, देखो बहुत बार इसके पहले भी वीडियोस आप मेरे देखोगे तो उसमें भी मैंने बता रखा है आर एच फैक्टर जो होता है कैसे निकालते हैं। जो बेस लाइन है, ठीक है ना, इससे कंपाउंड कितना ट्रेवल कर रहा है और सॉल्वेंट कितना ट्रेवल कर रहा है, यही डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस निकालते हैं, यहाँ से यहाँ तक थ्री एंड हाफ है और ये पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये थ्री सेंटीमीटर हो गया बेस लाइन से, और ये कितना हो गया ऊपर से पॉइंट फाइव और नीचे से पॉइंट फाइव माइनस होगा सिक्स में से, तो ये हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर। तो इसीलिए ये जो वैल्यू आएगी दिस डिवाइडेड बाई दिस, ठीक है, रिटार्डेशन फैक्टर लेस देन वन होता है कि जो कंपाउंड है कितना ट्रेवल कर रहा है और सॉल्वेंट कितना ट्रेवल कर रहा है। हो गया पॉइंट सिक्स, तो इसमें एक्सप्रेस जैसे करना है वैसे करेंगे तो सिक्स आंसर आएगा हमारा। Now heading for the next, कह रहा है what is the correct order of acidity of the proton marked A to D. भाई ये सारे चीज़ें हैं। देखो एसिडिक स्ट्रेंथ का रूल क्या है, सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि इसमें आप किसको एसिड कहोगे, तो आप तुरंत बोलोगे सर ये रहा Carboxylic acid है, C S C O O H group. मैं कहूँगा जब इसके नाम में ही एसिड है तो this is going to be at the top. तो आंख बंद करके H C has to be the top, तो एक ऑप्शन तो आप एटलीस्ट हटा ही दोगे कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता है। अब उसके बाद आते हैं बाकियों में कैसे करेंगे। तो रूल ये होता है कभी भी एसिडिक स्ट्रेंथ चेक करना हो, ठीक है, तो जिस हाइड्रोजन का मान लो इसका चेक करना है तो मैं इसको हटाऊंगा, कार्बोनाइन फॉर्म करूंगा, उस कार्बोनाइन की स्टेबिलिटी चेक करूंगा। तो मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर फिर से एक बार बनाता हूँ, ये रहा स्ट्रक्चर, दिस एच ये ट्रिपल बॉन्ड और ये एक और एच दे रखा है, यहाँ पे C double bond O O H. जब मैं इसको हटाऊंगा तो यहाँ नेगेटिव दूंगा, और जैसे ही मैं नेगेटिव दूंगा तो मुझे एक रेजोनेंस स्ट्रक्चर ये दिख रहा है और बाकी बेंजीन के साथ पाँच दिख रहा है, पाँच एक छः। लेकिन ये वाला जो रेजोनेंस है इसमें आप देखो जो नेगेटिव है ये एक इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन पे माइग्रेट कर रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी देगा, अभी मैंने बताया था पोजीशनिंग में। तो इसीलिए यहाँ पे ये जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर है ये इसको बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, जो इसका माइग्रेशन हो रहा है एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे। तो इसीलिए इसके बाद आ जाएगा एच डी। उसके बाद कौन सा, अब मैं इसको वापस जैसा था वैसा कर देता हूँ, ये रहा एच डी, वैसा ही कर दिया। अब इसके बाद इन दोनों में से अब देखो यहाँ पे इसको आप हटाओगे तो ये जो नेगेटिव आ रहा है ये एस पी हाइब्रिडाइज कार्बन पे आ रहा है, और एस पी हाइब्रिडाइज कार्बन बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसकी परसेंटेज एस करेक्टर फिफ्टी परसेंट है, ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसीलिए इसकी stability due to high electronegative के ऊपर रहने के कारण ज़्यादा होगी। इसीलिए अब इसके बाद एच ए आएगा और सबसे लास्ट में एच बी आएगा। अब देखो एच बी ये जो है इसमें ये वाली एडवांटेज नहीं है, नहीं तो ये भी इससे ऊपर होता, ये वाली एडवांटेज नहीं है कि एक इलेक्ट्रोनेगेटिव के साथ, ठीक है, ऑक्सीजन टाइप का इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर नेगेटिव जा रहा है, ऐसा कोई एडवांटेज नहीं है, इसीलिए लास्ट में फंसा। तो इसीलिए H C H D H A H B second option correct. Now heading for the next, कह रहा था most stable carbocation for the following is. तो भाई मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन इनमें से कौन है, तो हमें तो वही देखना है कि किसमें सबसे ज़्यादा रेजोनेंस है। आंख बंद करके एकदम दिख गया हमें, देखो भाई ये दिख गया। पहले तो सबका लोन पेयर बनाऊँ। अब यहाँ पे ये जो पॉजिटिव है ये रेजोनेंस में कहाँ कहाँ जा रहा है, ये यहाँ जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव आएगा, जब ये यहाँ जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव, किसी भी तरह से लोन पेयर के साथ इसका कॉन्जुगेशन नहीं हो पा रहा है, यानी इसमें सिर्फ दो पाई बॉन्ड जो हैं ये और ये, यही पॉजिटिव को स्टेबलाइज कर रहे हैं। यहाँ पे जो पॉजिटिव है इसको भी सिर्फ पाई बॉन्ड ही स्टेबलाइज कर रहे हैं, इधर और इधर दो पाई बॉन्ड स्टेबलाइज कर रहे हैं। जब मैं यहाँ पे पॉजिटिव को देख रहा हूँ तो यहाँ पे पॉजिटिव जब रेजोनेंस में जा रहा है तो ये लोन पेयर को भी इंगेज कर रहा है रेजोनेंस में, और लोन पेयर के साथ जब रेजोनेंस बनेगा ना तो इसमें ऑक्टेट ऑफ ऑल एलिमेंट या एक एक्स्ट्रा बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, क्योंकि एक पाई बॉन्ड यहाँ, एक पाई बॉन्ड यहाँ और एक और पाई बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा, तो एक्स्ट्रा बॉन्ड बन जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा। फिर जब मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो यहाँ पे भी लोन पेयर के साथ कभी पॉजिटिव जा ही नहीं पाएगा रेजोनेंस में, क्योंकि पॉजिटिव यहाँ आएगा फिर यहाँ आएगा, कभी भी इस पोजीशन पे नहीं आएगा। अगर इस पोजीशन पे नहीं आएगा तो कॉन्जुगेशन इस लोन पेयर के साथ पॉसिबल नहीं होगा। इसीलिए ये सबसे ज़्यादा रेजोनेंस जनरेट कर रहा है और रेजोनेंस ही नहीं जनरेट कर रहा है, एक्स्ट्रा बॉन्ड वाला रेजोनेंस जनरेट कर रहा है, एक एक्स्ट्रा बॉन्ड बन रहा है, इसीलिए सी इज़ मोस्ट स्टेबल।
Heading for the next, match the item of the column one and column two. भाई कैसे किसको सेपरेट कर रहे हैं, ठीक है, ये भी पीओसी ही का कॉन्सेप्ट है, वहीं से ये निकल के आया है। तो एक बार किसको कैसे कैसे हम करेंगे ये चीज़ हम देख लेते हैं। ये देखो इतने एग्जाम्पल तो एनसीईआरटी ने दे रखे हैं, वो मैं यहाँ पे लेके आ गया। क्रिस्टलाइजेशन जो होता है वो जनरली शुगर इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, ठीक है। फिर देखो सिंपल डिस्टिलेशन क्लोरोफॉर्म और एनिलीन के लिए, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्रूड, क्योंकि क्रूड के जो अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं उनको सेपरेट करने के लिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किया जाता है। डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर, ये IT advance में भी पूछा गया है। Glycerol from the soap industry from the spent lye, glycerol को हम सोप इंडस्ट्री में स्पेंट लाई से सेपरेट करने के लिए डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर करते हैं, क्योंकि अगर रिड्यूस प्रेशर नहीं करोगे तो बॉइलिंग पॉइंट कम नहीं होगी और नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट पे ये डिकम्पोज हो जाता है। और steam distillation aniline and water, याद रखना एनिलीन वाटर स्टीम में जाता है और एनिलीन और क्लोरोफॉर्म ये सिंपल में जाता है, ठीक है। इसके बाद डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन, इसके लिए क्या होता है, हमारे पास एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होना चाहिए और एच टू ओ होना चाहिए। अब पहले हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को एच टू ओ अल्कोहल में डिजोल्व करके रखते हैं। अब हमें पता है ये ऑर्गेनिक कंपाउंड पानी में तो रहना नहीं चाहेगा, ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में रहना चाहता है, तो अब पानी के ऊपर हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डालते हैं। अब पानी और ऑर्गेनिक कंपाउंड कभी डिजोल्व नहीं होंगे, जैसे केरोसिन ऑयल और पानी डिजोल्व नहीं होते हैं, या तेल को डाल दो ना पानी में, जो मस्टर्ड ऑयल घर में होता है वो कभी डिजोल्व नहीं होगा। तो ये दोनों दो लेयर बना के रहेंगे। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड को मौका मिला, वो पानी से दूर भागेगा, इसमें जाके डिजोल्व हो जाएगा सारे। तो धीरे धीरे ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में चला गया, पानी अकेला रह गया। तो इस तरह से हमने सेपरेट कर लिया। तो इसके लिए ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड वाटर को सेपरेट कर सकते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड का एग्जांपल होता है C H two C L two, जिसको कि अल्कोहल या वाटर के साथ हम सेपरेट करते हैं यूजिंग डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन। तो ये था कॉन्सेप्ट। अब देखते हैं इसके बेसिस पे कितने कैच कर पाते हैं हम। अब देखो सबसे पहले तो ये एग्जांपल आ गया, ये तो डायरेक्ट एनसीईआरटी का दे दिया, C H two C L two and water, ठीक है। ये डिफरेंशियल सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन में जाएगा, जो जो पता है। फिर ये देखो नमक, नमक तो हमें पता है ना, पानी को सुखा के या जो भी चीज़ें उसको सुखा के क्रिस्टलाइज करा के ही किया जाता है। तो ये क्रिस्टलाइजेशन से दोनों अलग अलग कंडीशन पे, ग्लूकोज और नमक अलग अलग कंडीशन पे क्रिस्टलाइज होंगे। केरोसिन एंड नैप्थलीन, अब देखो नैप्थलीन और केरोसिन, ये आप देखोगे तो दोनों ही ऑर्गेनिक कंपाउंड है, नैप्थलीन भी और केरोसिन भी। तो इनको सेपरेट करना है तो ये क्रूड ऑयल वाली कैटेगरी जाएगी। जैसे क्रूड ऑयल में सारे के सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, उसी को हमें सेपरेट करना होता है, तो उसको उसके लिए हमें फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करना होगा, क्योंकि इनकी बॉइलिंग पॉइंट बहुत क्लोज होती है। 25 डिग्री से अगर कम बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस है तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो बस बाकी जो बच गया ये जाएगा कॉलम क्रोमेटोग्राफी में। तो इस तरह से हमने आइडिया लगाया, ठीक है, इस क्वेश्चन में। Now heading for the next.
देखो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोपेनॉल और मीथेनॉल, इसको डाइल्यूट एन ए ओ एच और ये सारी ट्रीटमेंट दी हुई है, इससे प्रोडक्ट बनाया है। तो इसमें हमारी प्लानिंग क्या होगी, मैं ऑलवेज स्टूडेंट कहता हूँ पहले प्लान करो। देखो कभी भी अल मतलब एल्डिहाइड है, कभी कोई एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड और इसमें डाल दिया एन ए ओ एच, तो आंख बंद करके दो रिएक्शन 99% वही दो रिएक्शन होंगे, चाहे तो ये एल्डोल होगा या कैनिजारो होगा। अगर इसमें अल्फ़ा हाइड्रोजन हुआ, एल्डिहाइड के बगल वाले कार्बन पे एच हुआ तो एल्डोल होगा, अगर नहीं हुआ तो कैनिजारो होगा। बस इतना सा काम, ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। फिर आगे जो कॉन्सेप्ट है वो सब भी मैंने लिख रखा है, वो मैं समझा दूंगा। तो देखो भाई कहानी शुरू करते हैं। ये रहा मीथेनल, इसके पास देखो जो हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप है, ये पूरा सी एच ओ, ये एल्डिहाइड ग्रुप है, इसके बगल में अल्फ़ा कार्बन ही नहीं है, तो अल्फ़ा हाइड्रोजन कहाँ से होगा। तो ये मीथेनल हुआ। लेकिन जब दूसरा वाला हम प्रोपेनल को लिखते हैं तो ये प्रोपेनल में एल्डिहाइड के बगल वाले कार्बन पर हाइड्रोजन है, यानी अल्फ़ा हाइड्रोजन है, तब तब तय हो गया कि इसमें एल्डोल कराना है। तो ये लो भाई मैंने एन ओ एच के प्रेजेंस में इसके अल्फ़ा एच को हटा दिया, ये हटा दिया तो नेगेटिव आ गया। इस नेगेटिव ने एज अ न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक किया, ये ब्रेक हो गया, ठीक है, और बाकी पानी वानी से ओ एच कर दिया मैंने, तो पहला ये बन गया। अब उसके बाद हीटिंग दिया है, तो कभी भी किसी भी एल्डोल को जब आप हीट करोगे तो उसमें से वाटर निकलता है, तो निकालते हैं वाटर। जैसे ही वाटर निकाला यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, ये डबल बॉन्ड आ गया। फिर एन ए सी एन बहुत फेमस रिएक्शन है, साइनोहाइड्रिन बनता है। किसी भी एल्डिहाइड को जब आप एन ए सी एन से ऐड करोगे, ट्रीट करोगे, तो सी एन जो नेगेटिव है इसके डेल्टा प्लस पे अटैक करेगा। तो इसने इसके डेल्टा प्लस पे अटैक किया, ये ओपन हो गया। तो ये जब ओपन हुआ, ओ पे माइनस आया, तो ये एन ए प्लस जाके उसके साथ अटैच हो गया और सी एन इसके ऊपर अटैच हो गया। अब इसके बाद हाइड्रोलाइसिस करेंगे, तो मैंने बहुत बार इसके पहले वीडियोज़ में भी बताया है, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में अगर मल्टीपल बॉन्ड हो तो हाइड्रोलाइसिस के बाद, हाइड्रोलाइसिस कैसे होता है वो भी मैंने लिख भी दिया है कॉन्सेप्ट। जैसे तीन बॉन्ड है तो तीन बार वाटर ऐड करो, नाइट्रोजन पे डेल्टा नेगेटिव है तो इसीलिए वाटर का एच प्लस इसकी तरफ जाएगा, तो H O H H O H H O H तीन बार, तो इस कार्बन पे तीन ओ एच आएंगे और एक कार्बन पे एक से ज़्यादा ओ एच अनस्टेबल होता है, पानी निकालोगे तो ये Carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमारे पास ये कंपाउंड आ जाएगा। तो पहले इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं। कह रहा है the product B is optically active and adds one mole of bromine. अरे ये तो मैच कर गया भाई, पहला ही स्टेटमेंट। ऑप्टिकली एक्टिव क्यों? क्योंकि ये रहा कायरल है और इसमें डबल बॉन्ड, एक कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, इसीलिए वन मोल ब्रोमीन भी ऐड करेगा, तो पहला ही करेक्ट हो गया। रेसमिक मिक्सचर एंड न्यूट्रल, ये तो गलत हो गया क्योंकि Carboxylic acid है तो एसिडिक होगा। Racemic mixture and gives gas with saturated N A H C O three, ये रेसमिक मिक्सचर, एक मिनट, हाँ ये रेसमिक मिक्सचर है, इसमें पूछा क्या करेक्ट या इनकरेक्ट, क्योंकि ये भी है ऑप्टिकली, एक मिनट, तो कहीं इसने एक मिनट, यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न आ रहा है कि कहीं इसने इसको भी तो हाइड्रोलाइज नहीं कर दिया, क्योंकि ये वाला भी कॉन्सेप्ट करेक्ट लग रहा है। Carboxylic acid के साथ जब ट्रीट करेंगे तो ये सी ओ टू गैस रिलीज़ करेगा।
अभी तो फ़िलहाल जो मुझे लग रहा है मैं वो मार्क कर रहा हूँ। Optically active alcohol and is neutral, ये गलत हो गया, यानी अब इन दो में कन्फ्यूज़न है। इसमें कांट हेल्प, इसमें तो दो आ रहे हैं, मैंने सोच लिया इसको काफ़ी अच्छे से, क्योंकि ये जो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है इस पर ब्रोमीन का वन मोल ऐड हो ऐड होगा, तो वन मोल ब्रोमीन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और तो कहीं मैं कुछ मिस तो नहीं कर रहा, नहीं। अब कहानी है कि अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें से बेस्ट ऑप्शन कौन सा मार्क करेंगे, ठीक है, तो इसमें तो दोनों ही, अच्छा ओ सॉरी, ओ मैंने एक मिस कर दिया, यहाँ ऑप्टिकली एक्टिव लिख दिया, जबकि ये रेसमिक मिक्सचर बनेगा ना। ओ अब अब कैच हो गया, अब थर्ड ऑप्शन होगा, ये नहीं होगा, क्योंकि जब यहाँ पे आप अटैक करा रहे हो, जब इस पे आप अटैक करा रहे हो तो ये पहले कायरल नहीं था, आपके अटैक के बाद ये कायरल बन रहा है। अब इसका फ्रंट अटैक या बैक अटैक, यानी ये सी डबल बॉन्ड ओ है और ये एच है और इधर एक पूरा ये सब ग्रुप लगा हुआ है, तो जब इस पर सी एन का अटैक होगा, सी एन नेगेटिव का, तो सी एन नेगेटिव इधर से भी अटैक कर सकता है, इधर से भी अटैक कर सकता है, इसीलिए ये जो बना है इसके दोनों वर्जन बनेंगे इस कायरल के, ये आर एंड एस दोनों बनेगा, इसीलिए यहाँ पे भी आर एंड एस दोनों बनेगा। तो ये ऑप्टिकली एक्टिव कह दिया, तो मैंने ये कायरल देख के सीधे बता दिया और इसने उस, उसी चीज़ में मुझे फंसा लिया। तो भाई इसके दोनों वर्जन बनेंगे, इसीलिए racemic mixture is more better option as compare to the optically active. Yes, now it's correct, third option. आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि इसमें दो चीज़ यूज़ हो रहा है, वो दोनों का कॉन्सेप्ट, एक तो इसके हाइड्रोलाइसिस का है, दूसरा N A H C O three test है। तो हाइड्रोलाइसिस के लिए ये मैं कॉन्सेप्ट लेके आ गया हूँ कि कभी भी कार्बन और नाइट्रोजन में मल्टीपल बॉन्ड हो, जैसे कि तीन बॉन्ड, दो बॉन्ड और वन बॉन्ड, तो वन बॉन्ड की तो हाइड्रोलाइसिस होती नहीं है, क्रॉस कर दिया। अब मल्टीपल बॉन्ड हो तभी होगी, तो जैसे अब तीन बॉन्ड है, इसके हाइड्रोलाइसिस करेंगे कभी भी एसिड एसिडिक मीडियम में, तो ये इसको कट करो और जितने बॉन्ड हैं एक दो तीन, तीन को कट करो, तीनों को काटो और H O H, H O H, H O H दो, तो इस कार्बन पे तीन ओ एच लग जाएंगे। अब एक कार्बन पे एक से ज़्यादा ओ एच अनस्टेबल होते हैं, यहाँ तो एक ही कार्बन पे तीन तीन है, तो आप इसमें से पानी निकाल दो। जैसे ये पानी निकाल के इसको हटाओ तो आप देखोगे सी यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ आएगा, तो सी ओ ओ एच यही लिख दिया, R C double bond O O H, carboxylic acid बन जाता है। अगर दो हो तो दो मोल ओ एच अटैच करो, तो सी एच के ऊपर दो ओ एच लगेंगे। अब एक कार्बन पे एक से ज़्यादा ओ एच अनस्टेबल, तो फिर यहाँ से भी इसको हटा दिया, फिर यहाँ डबल बॉन्ड आएगा और ये एल्डिहाइड बन जाएगा। तो इस चीज़ को याद रखना, अगर साइनाइड है तो Carboxylic acid देगा, ठीक है, इमाइड है तो फिर C double bond O H aldehyde देगा। दूसरा कॉन्सेप्ट है N A O H and N A H C O three test. ये इसके पहले भी मैंने कवर किया हुआ अपने वीडियोज़ में, फिर से मैं बता देता हूँ। सबसे पहले इस एसिडिक स्ट्रेंथ को याद रखना, सबसे ज़्यादा एसिडिक Carboxylic acid, उसके बाद carbonic acid H two C O three, उसके बाद फिनॉल, फिर वाटर, सबसे लास्ट में अल्कोहल। रूल कहता है कि जो वीक एसिड है कभी भी वो स्ट्रॉन्ग एसिड प्रोड्यूस नहीं कर सकता रिएक्शन के बाद। हाँ, इसका उल्टा हो सकता है, strong acid can give weak acid.
तो अब वन बाई वन अब देखो इसको कैसे यूज़ करना है। आप Carboxylic acid लो, ये रहा Carboxylic acid. Carboxylic acid को N A H C O three से ट्रीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे एन ए आएगा, एच इधर आएगा, तो ये R C O N A बन गया और H two C O three बन गया। H two C O three का मतलब होता है H two O plus C O two, याद रखना। तो ये वही गैस के बारे में कह रहा था। तो क्या ये रिएक्शन होगा? तो इस साइड एसिड है Carboxylic acid और इस साइड एसिड है कार्बोनिक एसिड, और अभी हमने देखा था कि कार्बोनिक एसिड से Carboxylic acid स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो इसीलिए ये रिएक्शन होगा। ठीक है, तो इसको ऐसे पूछा जाएगा कि क्या Carboxylic acid N A H C O three में डिजॉल्व होगा? तो यस होगा, क्योंकि रिएक्शन को हम डिजॉल्व भी बहुत बार कहते हैं। ऐसे ही आर सी ओ एच को एन ओ एच में, R C O N A plus H two O, अब एच टू ओ बन रहा है और इधर आर सी ओ एच है, R C O H stronger acid than H two O, ये देख लो एसिड एच टू ओ से स्ट्रॉन्गर है, तो ये ये रिएक्शन भी फिजिबल है, ये भी पॉसिबल है। यानी अगर दे देगी compound A soluble in both N A H C O three and H two O, sorry N A H C O three and N A O H, तो इसका मतलब it must be carboxylic acid. Same चीज़ आप फिनॉल के साथ करो, फिनॉल को N A H C O three में ट्रीट करोगे तो P H O N A plus H two C O three, अब यहाँ पे चेंज हो गया, H two C O three stronger acid than phenol, तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड हुआ, ये वीक एसिड, इसीलिए ये रिएक्शन नहीं होगा। While phenol plus N A O H P H O N A plus H two O, ये रिएक्शन हो जाएगा। I hope सबको क्लियर है। नाउ नेक्स्ट, अल्कोहल आ जाए तो अल्कोहल दोनों में से किसी में डिजॉल्व नहीं होगा, सेम चीज़ है, क्योंकि एच टू सी ओ थ्री बने या एच टू ओ बने दोनों ही अल्कोहल से स्ट्रॉन्गर एसिड है, अल्कोहल तो सबसे लास्ट में है, इसलिए ये दोनों में से किसी में डिजॉल्व नहीं होगा। अगर कोई चीज़ N A S C O three से रिएक्ट कर गया जो कि सिर्फ Carboxylic acid है, तो भाई अगर ये रिएक्ट कर गया तो सी ओ टू देगा। वैसे ये लिस्ट काफ़ी बड़ी है, ठीक है ना, जैसे पिक्रिक एसिड वो भी एसिड की ही कैटेगरी में आते हैं। ये सब मैंने इसके पहले वाले कहीं कहीं किसी किसी वीडियोज़ में पूरा कवर किया है, अभी मुझे जितना ज़रूरत था उतना मैंने अभी कवर किया। जैसे ये फिनॉल है, लेकिन यहाँ पे एन ओ टू लगा दो, ये हो गया पिक्रिक एसिड, भाई अब वो इस कैटेगरी में आ जाएगा, यानी ये दोनों में डिज़ोल्व हो जाएगा। तो ये पूरा डिटेल कुछ कुछ वीडियोज़ मैंने कवर कर दिया है। नाउ नेक्स्ट आते हैं, ये कह रहे हैं an organic compound A C four H eleven N shows optical activity and gives nitrogen gas on treatment with H N O two. भाई एच एन ओ टू मिल गया और एन टू रिलीज हो रहा है, तो समझ जाओ ये एन एच टू है, क्योंकि एन एच टू को जब हम एच एन ओ टू से ट्रीट करते हैं तो ये डाइजोनियम बनता है एन टू प्लस, जो कि अपने आप एन टू रिलीज़ कर देगा।
ठीक है, तो ये तो तय हो गया कि ये वन डिग्री एमीन है, एन एच टू ग्रुप है। अब कह रहा है compound A reacts with P H S O C L. देखो भाई ये हिंसबर्ग टेस्ट है, producing a compound which is soluble in K O H, वो के ओ एच में सॉल्युबल है, देन ए इज। तो पहले तो मैं आपको इन दोनों के बारे में बता देता हूँ, ये रहा मैंने लिख दिया है। टेस्ट ऑफ एमीन्स पे आते हैं। देखो एमीन्स के टेस्ट में जो इंपॉर्टेंट टेस्ट में सबसे पहला H N O two test. तीन एमीन ले लो, one degree, two degree and three degree, तीनों को एच एन ओ टू से ट्रीट करो। अगर ये वन डिग्री होगा तो ये आपको डाइजोनियम देगा, और डाइजोनियम अनस्टेबल होता है, ध्यान रखो diazonium of only benzene is stable, that too at zero to five degree centigrade. बाकी सब तो अपने आप ही टूट जाएंगे, तो ये टूट के नाइट्रोजन रिलीज़ कर देगा, नाइट्रोजन गैस, जो कि अभी गिवन कंडीशन है। अगर टू डिग्री अमीन होगा तो ये जो एच एन ओ टू होता है एक्चुअल में ये एन ओ प्लस देता है, यही सारा काम करता है। जब यहाँ पे एन ओ प्लस को हम इसके बगल में लाते हैं ना, O double bond N plus, तो ये एच टू ओ निकलता है और एन टू बन, यही डाइजोनियम बनता है। जब ये कहानी होगी तो भाई अब तो कुछ है नहीं, तो अब ये कहेगा कि एक काम करो, तुम मेरे लोन पेयर को एक्सेप्ट कर लो। तो यहाँ पे इन दोनों के बीच में बॉन्ड बन जाता है, ये रहा, और ये जैसे ही बॉन्ड बना नाइट्रोजन पे प्लस आया तो ये एच प्लस रिलीज़ करके ये कंपाउंड बना दिया। इसको हम कहते हैं एन नाइट्रोसो एमीन, ये ऑयली होता है। और थ्री डिग्री एमीन भाई कुछ नहीं होगा, नो रिएक्शन, क्योंकि अगर इसने डोनेट कर दिया एनओ प्लस को अपना इलेक्ट्रॉन, तो इसके पास कोई हाइड्रोजन नहीं है कि अपना प्लस ख़त्म करेगा, इसीलिए उसे रिएक्ट ही नहीं करेगा। तो याद रखना H N O two test, one degree amine nitrogen देगा, two degree amine oily compound देगा, थ्री डिग्री अमीन नो रिएक्शन। अब देखो एमीन्स का दूसरा टेस्ट आता है हिंसबर्ग टेस्ट। ये रहा हिंसबर्ग रिएजेंट, बहुत बार ये प्रीवियस वीडियोस में मेरे एमीन्स के आप देखोगे उसमें भी आया हुआ है। अब इसकी स्टोरी क्या होती है, तो देखो इसमें one degree amine, two degree amine, three degree amine मैंने लिया। होना क्या है, हर जगह ये अपने लोन पेयर के साथ इसके ऊपर अटैक करके सी एल को भगा देगा। अब जैसे इसने अटैक किया, सी एल को भगा दिया, ये अटैच हो गया। अब जैसे ही ये इसके साथ अटैच हुआ, इस नाइट्रोजन में प्लस आया, ये एक एच प्लस अपना लूज़ कर दिया और ये कनेक्ट हो गया आर एन एच आर। अब ये हाइड्रोजन एसिडिक हाइड्रोजन है, क्योंकि अगर ये हटे इसके ऊपर जो नेगेटिव आए तो भयंकर रेजोनेंस में है इन दोनों से, तो इसीलिए ये एसिडिक है, तो इसीलिए के ओ एच डालोगे तो तुरंत के ओ एच इसके एच प्लस को हटा के इसे रिएक्ट करेगा और इसको डिजॉल्व कर लेगा। तो इसलिए कहा जाए कि compound A dissolves in benzene sulfonyl chloride, इसका नाम है benzene sulfonyl chloride, dissolves in benzene sulfonyl chloride which is soluble in K O H, तो it must be one degree amine, जो कि अभी कह रहा है क्वेश्चन में। यही टू डिग्री अमीन सेम काम करेगा, इसके ऊपर अटैक करके ये भागेगा, इसके ऊपर प्लस आएगा, ये एच प्लस रिलीज करेगा, तो ये बन गया एन एच, इसके साथ दो आर लग गया। लेकिन अब इस नाइट्रोजन पे कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, तो इसलिए के ओ एच में इनसॉल्युबल होगा।
और वही थ्री डिग्री अमीन, अगर इसने लोन पेयर के साथ अटैक कर दिया इसके ऊपर, तो इस नाइट्रोजन पे जो प्लस आएगा, अब इस प्लस को ख़त्म करने के लिए कोई एच प्लस नहीं है कि जो भागे, तो इसीलिए ये इस पर अटैक ही नहीं करेगा, क्यों फालतू में प्लस अपने ऊपर लेगा, तो ये इसके ऊपर अटैक नहीं करेगा, इसलिए नो रिएक्शन। तो ये दूसरा कॉन्सेप्ट हुआ। और तीसरा एक मैं अपनी तरफ से बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, कार्बाइल एमीन टेस्ट। ये एक्सक्लूसिव फॉर वन डिग्री अमीन होता है, याद रखना है, बहुत बार पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, वन डिग्री अमीन है, क्लोरोफॉर्म और बेस से जब हम इसको ट्रीट करते हैं तो ये बनता है आर एन सी। क्लोरोफॉर्म और बेस राइमर टाइमन रिएक्शन में भी हमें मिलता है, ठीक है। और ये कभी भी अगर ये एरो पे मिले तो दो ही रिएक्शन ध्यान में आने चाहिए, एक तो राइमर टाइमन रिएक्शन, दूसरा कार्बाइल एमीन टेस्ट। तो अभी ये मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन में आया नहीं है, क्वेश्चन में आता तो डेफिनेटली मैं पूरा डिटेल बताता। तो अभी सिर्फ हिंट दे दिया कि ये होता है और इसमें इन दोनों के रिएक्शन से आर एन सी बनेगा जिसका कि फाउल स्मेल होता है। तो क्लोरोफॉर्म बेस के साथ अगर फाउल स्मेल दे तो वो वन डिग्री अमीन है। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे अटैक करते हैं। भाई इसने क्या क्या बोला है, इसने कहा है कि एक ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है, यानी इसमें कायरल कार्बन होना चाहिए, ऊपर से एच एन ओ टू के साथ एन टू दे रहा है, इसका मतलब ये one degree amine N H two होना चाहिए इसमें, ठीक है। उसके बाद P H S O C L के साथ के ओ एच, ये भी वन डिग्री अमीन का ही टेस्ट है। तो लेट्स स्टार्ट. टारगेट एक कार्बन लो, इसके ऊपर एक एन एच टू लो, वन डिग्री अमीन हो गया। अब इसको कायरल बनाना है, ठीक है। तो पहले मैं इसका डी बी निकाल लूँ ताकि मुझे आइडिया तो लग जाए कि कोई डबल बॉन्ड है या नहीं है। D B E C plus one four car sorry five carbon plus one minus half number of hydrogen, hydrogen कितने हैं इलेवन, ठीक है, plus number of halogen zero minus number of nitrogen एक, वन माइनस कर दिया, तो टेन फाइव फाइव जीरो, ये तो जीरो आ गया, यानी कोई अब सारे सिंगल बॉन्ड होने चाहिए। Now let start. एक एन एच टू मैंने बनाया, टारगेट ये एक एच दे दिया, एक मिथाइल दे दिया, ठीक है ना, और कितने बच गए, दो कार्बन यूज़ हो गए, बाकी दो इथाइल बच गए। यही हो गया हमारा कंडीशन को सेटिस्फाई कर देगा। तो देख लो अब आप, देखो ये इसने जो थ्री डिग्री अमीन बना दिया, टू वन डिग्री अमीन, पहले ये भी टू डिग्री अमीन है, वन डिग्री अमीन का ये और ये केस है, इसी दोनों में से देख लो, इसी में कायरल आ रहा है, इसलिए फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट आते हैं, in Dumas method for the estimation of N two, the sample is heated with copper oxide and the gas evolves is passed over this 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 this, इतने से इसको पास किया गया है, ठीक है। तो आते हैं डुमास मेथड को एक बार देख लेते हैं क्या होता है Dumas method. This is Dumas method, ये नाइट्रोजन के एस्टिमेशन में आता है।
This is for the estimation of nitrogen. इसमें क्या करते हैं, जित जो भी नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ध्यान रखो Practical organic chemistry का है, ऑर्गेनिक कंपाउंड, जो भी नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसको पहले हम C O in C O two atmosphere, copper oxide से हम हीट करते हैं सी ओ टू एटमॉस्फेयर में, तो इसका नाइट्रोजन एन टू में कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बन सी ओ टू में, हाइड्रोजन एच टू ओ में, और कॉपर अलग हो जाएगा। ठीक है, लेकिन देयर आर चांसेस, ठीक है, कि नाइट्रोजन कुछ जो है वो नाइट्रोजन का ऑक्साइड बना दे। तो अगर कोई नाइट्रोजन ऑक्साइड बन गया है तो उसको वापस हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो nitrogen oxide formed is converted to N two by passing the gas over copper gauge. Direct यही क्वेश्चन दिया हुआ है। तो इतना ही है डुमास भाई हमारे पास, दिस इज़ द डुमास। ठीक है, इसी के बाद अब कॉपर गेज से ट्रीट कर देंगे, हमारा काम हो जाएगा। इसीलिए वो डायरेक्ट बोल दिया है। ठीक है, estimation, the sample is heated with copper oxide and the gas evolved is passed over. जो गैस इवॉल्व हुआ है वो किसके ऊपर पास किया जाता है, तो कॉपर गेज के ऊपर पास करते हैं। और उसका रीज़न क्या था वो बता दिया गया है कि शायद कोई नाइट्रोजन नाइट्रोजन ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया हो, ठीक है, तो उसको वापस नाइट्रोजन में कन्वर्ट करने के लिए हम ऐसा करते हैं। तो चलो ये काफ़ी थोड़ा लेंदी हो गया वीडियो, तो इसको मुझे दो पार्ट में बनाना होगा। तो इसका सेकंड पार्ट, क्योंकि काफ़ी लेंदी है, इसमें टोटल थर्टी क्वेश्चंस हैं, तो इसका सेकंड पार्ट, ठीक है, मैं लॉन्च करूँगा।